नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सरगम पंत। TV9 Bharatvarsh के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, दीपावली का पावन महीना है और ऐसे में दीपावली से पहले Dhanteras को लेकर हर कोई उत्साहित भी रहता है, लेकिन उत्साहित होने के साथ साथ मन में कई प्रकार के सवाल होते हैं, जैसे Dhanteras का क्या मुहूर्त है, Dhanteras के दिन क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो आपके इन सभी प्रश्नों के जवाब देने के लिए हमारे साथ आज अंक ज्योतिषी जुड़े हुए हैं। हमारे साथ डॉक्टर कैलाश प्रज्ञ सुथार जी जुड़े हुए हैं। बहुत बहुत स्वागत है पंडित जी आपका TV9 Bharatvarsh के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर।
नमस्कार सरगम जी। TV9 Bharatvarsh के सभी दर्शकों को दीपावली के इस पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
तो जैसे मैंने शुरुआत में यहाँ पर कहा कि Dhanteras को लेकर हर कोई बड़ा उत्साहित होता है, खरीदारी भी करते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी कि Dhanteras का सही मुहूर्त क्या है?
दर्शकों, Dhanteras पे आज हम चर्चा कर रहे हैं। सरगम जी, प्रश्न बहुत अच्छा है कि Dhanteras कब है, कैसे है, क्या मुहूर्त है। 2020 कैलेंडर वर्ष में बहुत एक असमंजस की स्थिति बन चुकी है कि Dhanteras को कब मनाया जाए, क्या शुभ मुहूर्त है और किस समय में पूजा अर्चना की जाए। तो दर्शकों, सभी जिज्ञासाओं को शांत करते हैं। 2020 कैलेंडर वर्ष में Dhanteras 12 नवंबर को शाम को नौ बजकर अट्ठारह मिनट से 13 नवंबर को शाम को 6 बजे तक Dhanteras का शुभ मुहूर्त रहेगा। और हिंदू मान्यताओं में सर्वविदित है, सूर्योदय के साथ जो तिथि रहती है वही तिथि उस दिन मनाई जाती है। और इस वर्ष Dhanteras जो है, धन त्रयोदशी भी जिसे कहा जाता है, वह 13 नवंबर को सूर्योदय के साथ रहेगी। इसलिए धन त्रयोदशी 13 नवंबर को ही मनाई जाएगी।
आ, जी, आगे मैं आपसे यहाँ पे ये पूछना चाहूंगी, मान्यता है कि आज के दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा की जाती है, उनकी अर्चना की जाती है, लेकिन आखिरकार उनकी पूजा अर्चना करने का सही तरीका कैसा है?
Dhanteras पे धन्वंतरी भगवान की पूजा अर्चना करने का तो हमने विधान जान लिया सरगम जी, लेकिन एक चीज विशेष रूप से, Dhanteras धन का प्रतीक है और हिंदू मान्यताओं में बहुत बार कहा जाता है कि यह तो कोई कुबेर सेठ है, कोई धन्ना सेठ है, तो भगवान कुबेर की भी पूजा Dhanteras वाले दिन सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। तो इसलिए कुबेर पूजा कैसे करें? दर्शकों, बहुत बार आपने देखा होगा लोग अपने घर के अंदर तिजोरी के अंदर कुबेर यंत्र, श्री लक्ष्मी कुबेर यंत्र रखते हैं, लेकिन इन यंत्रों को रखने से पहले भगवान कुबेर की विधि विधान से पूजा अर्चना करनी चाहिए और उस पूजा के अंदर ये यंत्र रखने चाहिए, तो उससे यंत्र भी सिद्ध होते हैं और भगवान कुबेर भी प्रसन्न होते हैं।
मैंने सुना है कि आज के दिन कुबेर की भी पूजा अर्चना की जाती है, क्या ये सही है?
सरगम जी, ये बात भी बिल्कुल सही है कि Dhanteras का मुहूर्त तो हमने जान लिया, लेकिन Dhanteras वाले दिन पूजा पाठ कैसे करे, किसकी करे? तो दर्शकों मित्रों, Dhanteras नाम से ही विदित है, Dhanteras या धन त्रयोदशी भी इसको कहा जाता है। इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा की जाती है, कुबेर की पूजा की जाती है, मां लक्ष्मी की पूजा की जाती है, लेकिन सबसे पहले भगवान धन्वंतरी की पूजा की जाती है। घर का जो पूजा का स्थान है वहां पे पूर्वमुखी, पश्चिममुखी या उत्तरमुखी बैठिए और भगवान धन्वंतरी की तस्वीर स्थापित कीजिए। लाल कुमकुम से उनका तिलक कीजिए, चावल का तिलक कीजिए और इत्र का स्नान भगवान धन्वंतरी को जरूर करवाइएगा। और चूंकि भगवान धन्वंतरी को सफेद रंग के पुष्प बहुत प्रिय होते हैं, सफेद रंग के पुष्पों का श्रृंगार करने से धन्वंतरी बहुत प्रसन्न रहते हैं, धन का अपार घर के अंदर वास रहता है।
आमतौर पे आ, मैंने हमेशा सुना है कि Dhanteras के दिन खरीदारी करने को बहुत ज़्यादा शुभ माना गया है, तो आज के दिन किसकी खरीदारी करना चाहिए?
जी सर, Dhanteras को क्या खरीदना चाहिए? पूरे बाजार, पूरे कॉरपोरेट सेक्टर्स, ज्वेलर्स, यहाँ तक कि बॉलीवुड भी यह दुआ करते हैं कि दीपावली फिल्म रिलीज करेंगे, कुछ न कुछ लाभ कमाएंगे। लेकिन हर एक भारतवासी जहां भी रहता है, Dhanteras वाले दिन कुछ न कुछ खरीदता जरूर है। क्योंकि Dhanteras को भगवान धन्वंतरी की, माँ लक्ष्मी की और कुबेर की पूजा की जाती है और इन तीनों को ही जो सर्वश्रेष्ठ, जो प्रिय रहता है, चांदी का जो धातु रहता है सिल्वर, वो बहुत प्रिय रहता है। तो इस दिन चांदी से बना हुआ कोई यंत्र, चांदी का सिक्का या चांदी की कोई ज्वेलरी अगर आप खरीदते हैं तो बहुत लाभदायक सिद्ध होगा। और वह खरीदने से तात्पर्य कि जो चीज आप खरीद रहे हैं Dhanteras वाले दिन चांदी की, वह अपने Dhanteras वाले दिन धन्वंतरी और भगवान कुबेर की पूजा के अंदर भी उसे रखिए, दीपावली वाले दिन लक्ष्मी पूजन के भी रखिए और उसे विधि विधान से फिर अपनी तिजोरी में स्थापित कर दीजिए। क्योंकि Dhanteras वाले दिन चांदी का घर में आगमन मां लक्ष्मी का आगमन माना जाता है।
अब ये तो बात हो गई क्या करना चाहिए, खरीदारी करनी चाहिए, लेकिन क्या नहीं करना चाहिए इसको लेकर भी लोगों के मन में कई तरीके के सवाल होते हैं पंडित जी, तो उसके बारे में कुछ हमारे दर्शकों को बताएं।
सरगम जी, बहुत बार देखा जाता है, हमने चर्चा भी की है कि धनतेरस को क्या क्या करें, कौन से मुहूर्त में पूजा करें, क्या खरीदें, किसको क्या गिफ्ट दें, कौन से समय का ध्यान रखें, कब धनतेरस शुरू हो रही है या कब खत्म हो रही है। लेकिन हम इस चीज को हमेशा भूल जाते हैं कि त्योहार वाले दिन कुछ काम ऐसे होते हैं जो हमें बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। अगर हम वो करते हैं तो नुकसान होता है। तो इसलिए धनतेरस वाले दिन क्या नहीं करना चाहिए, तो धनतेरस वाले दिन कभी भी चावल का भोजन नहीं करना चाहिए। अगर आप चावल का भोजन करते हैं तो पूर्ण रूप से सफेद चावल का भोजन न कीजिए, उसमें केसर डाल लीजिए, उसमें कोई पीला रंग डाल लीजिए, नमकीन चावल का आप भोजन कर सकते हैं। केवल चावल खाने से कर्ज की बढ़ोतरी होती है, कर्ज है तो वह और बढ़ता जाएगा और नहीं भी है तो धीरे-धीरे कर्ज हो जाएगा।
वैसे तो लोग अपनी पत्नी को तोहफा देने के लिए कोई ना कोई मौका निकाल ही लेते हैं, लेकिन क्योंकि दिवाली का पावन महीना है और उससे पहले यहाँ पे धनतेरस की बात हो रही है, तो धनतेरस के दिन विशेष तौर पर पत्नी को क्या देना चाहिए ताकि जो वैवाहिक जीवन है उसमें हमेशा खुशियां ही खुशियां रहें।
बहुत बार देखा जाता है पति पति अपनी पत्नी के लिए क्या खरीदे। पूरे वर्ष भर यह एक कामना सी रहती है पत्नियों के मन में कि हमारे पति हमारे लिए धनतेरस वाले दिन क्या खरीदेंगे, और पति भी बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं कि हमारी पत्नी के लिए ऐसा क्या खरीदा जाए, भगवान धन्वंतरी भी प्रसन्न हो जाएं और जो लक्ष्मी का रूप लिए हुए घर की जो लक्ष्मी है, जो घर का घर की होम मिनिस्टर मानी जाती है, वह भी प्रसन्न हो जाए। तो धनतेरस वाले दिन अगर अपने आप को खुश करना है, माँ लक्ष्मी को खुश करना है, पत्नी को खुश करना है और अपने भाग्य को भी प्रबल करना है, तो पत्नी के लिए जो पायल रहती है चांदी की, वह खरीदना बहुत लाभदायक और सर्वश्रेष्ठ रहता है। बहुत सारी लेडीज कभी पायल पहनना पसंद करती है, कभी पायल पहनना नहीं पसंद करती। तो चांदी की कोई भी ज्वेलरी अगर आप अपनी पत्नी के लिए खरीदते हैं, या चांदी का बर्तन भी अपनी पत्नी के लिए खरीदते हैं जिसमें आप पति पत्नी भोजन कर रहे हैं, तो वह भी बहुत शुभ और लाभदायक सिद्ध होगा। एक चीज विशेष रूप से बताना चाहूंगा सरगम जी, धनतेरस वाले दिन पति अपनी पत्नी को परफ्यूम, इत्र भी उनकी पसंद का दे तो वह भी बहुत लाभदायक सिद्ध होगा। उससे शुक्र बहुत प्रसन्न होता है। धनतेरस वाले दिन परफ्यूम या चांदी का गिफ्ट पत्नी को देने से शुक्र बहुत प्रसन्न होता है। ज्योतिष शास्त्र, अंक ज्योतिष में अगर बात की जाए, शुक्र जिसका उच्च का रहता है वो जीवन पर्यंत धनोपार्जन करता रहता है, सदैव माँ लक्ष्मी की उसके ऊपर कृपा रहती है, संतान सुख भी उसको मिलता है। अगर आपके संतान में भी बाधा आ रही है तो पत्नी को चांदी का और इत्र का गिफ्ट Dhanteras वाले दिन विशेष रूप से दीजिएगा। और अगर उनकी कोई कामना है, उनके मन में कोई भावना है जो आप जानते हैं, तो वह भी जरूर पूरी करें, वह कोई दूसरे रूप में भी हो सकती
आज के दिन पूजा अर्चना की जाती है, लेकिन ऐसे में कौन सा पाठ करना आज के दिन बहुत ज्यादा शुभ होता है पंडित जी?
है। Dhanteras के दिन कौन से मंत्र का जाप किया जाए, कौन से पाठ किया जाए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन किया सरगम जी आपने। TV9 Bharatvarsh के दबी सभी दर्शकों को मैं बताना चाहूंगा, हम पूजा पाठ करते हैं, बहुत सारी शॉपिंग करते हैं, पत्नियों को गिफ्ट देते हैं, पत्नियां पति को गिफ्ट देती हैं, बुजुर्गों को गिफ्ट देते हैं। आध्यात्म जो रहता है वो मंत्रों की उपासना जरूर मांगता है। आप Dhanteras वाले दिन जब पूजा अर्चना करें भगवान धन्वंतरी की, कुबेर की, तो ओम कुबेराय नमः, ओम कुबेराय नमः, ओम कुबेराय नमः, इस मंत्र की 108 बार जाप करना चाहिए। और मां लक्ष्मी का जो मंत्र है ओम कमलानने नमः, ओम कमलानने नमः, इस मंत्र का भी 108 बार उच्चारण करना चाहिए। और अगर आपको कोई गुरु मंत्र भी मिल रखा है तो वह भी धन्वंतरी भगवान कुबेर और मां लक्ष्मी के मंत्रोच्चार के बाद उसका पाठ जरूर कीजिए। तो उससे मंत्र शक्ति जो प्रबल शक्ति मानी जाती है हिंदू माइथोलॉजी के अंदर, एस्ट्रोलॉजी के अंदर, उससे मां लक्ष्मी, भगवान कुबेर और भगवान धन्वंतरी पूर्ण रूप से प्रसन्न होते हैं। अगर कोई कर्ज बना हुआ है तो वह खत्म हो जाएगा। और कोई विधि विधान से अगर आप घर बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो इस मंत्र शक्ति से आपके घर निर्माण आने वाली दिवाली से पहले पहले हो जाएगा।
पंडित जी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप TV9 Bharatvarsh के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ जुड़े और Dhanteras को लेकर जो लोगों के मन में सवाल थे, हमारे दर्शक कंफ्यूज रहते हैं अक्सर, वो मुझे लगता है उनके सवालों के जवाब आज उन्हें ज़रूर मिल गए होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमको इतनी खास जानकारी दी।
पुनः एक बार Dhanteras की बहुत बहुत शुभकामनाएं। TV9 Bharatvarsh के सभी दर्शकों के लिए दीपावली बहुत मंगलमय हो। और सरगम जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, जय श्री राम। भगवान सबका भला करे, यही हरि इच्छा।
और देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप सभी देखते रहिए TV9 Bharatvarsh.
धुआं धुआं सा ये शहर क्यों दिखता है, सुना है बाजार में धुएं का सामान बिकता है। ये दिवाली सिर्फ दिए वाली।